Hello hello everyone, welcome back to Great Online Academy. मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ ग्रेट ONLINE ACADEMY में। इस चैनल पर मैं आपको मैथ्स पढ़ाती हूँ, मीन्स क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो आपका होता है, specially for bank exam, insurance, SSC, CGL, all these जो भी रेलवे एग्जाम्स होते हैं, सबके लिए मैं आपको मैथ्स को गाइड कर रही हूँ, कैसे मैथ्स करना है, कैसे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, टाइप ऑफ क्वेश्चंस कैसे आएँगे। बट जो आज का वीडियो है ना, ये बिल्कुल डिफरेंट है इन सबसे। आज का वीडियो है ईसीजीसी ने जो हमारा एग्जाम निकाला है, मींस उन्होंने जो एक नोटिफिकेशन निकाला है पीओ रिक्रूटमेंट के लिए, उसके रिगार्डिंग है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है दो पॉइंट ऑफ व्यू से। First, this is single exam, means no pre no mains, only single exam with descriptive and आपका इंटरव्यू तक जाओगे। हाँ, इसमें पोस्ट थोड़ा सा कम होती है। और सेकंड चीज जो इसमें एक होती है कि इनका जो लोकेशन है वो मुंबई ही रहेगा और एग्जाम सेंटर बहुत कम होते हैं। लेकिन जो भी इंसान, मतलब जो भी कोई स्टूडेंट मूव करने के लिए तैयार है, उसको कोई दिक्कत नहीं है कि वो एनी पार्ट ऑफ इंडिया कहीं भी जॉब कर सकता है, उसके लिए ये बेस्ट जॉब है, क्योंकि आपको सिर्फ सिंगल एग्जाम देना है। मैं इस एग्जाम के बारे में बात करना चाहती हूँ क्योंकि मैंने एनालिसिस किया अभी बहुत सारा कि कोई इस एग्जाम के बारे में बात ही नहीं कर रहा, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ ये एग्जाम क्या है, कैसे आएगा। तो सबसे पहले क्या है, ये क्यों मुझे अटेंशन इसने लिया, ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छी है, पब्लिक डीलिंग आपकी कम रहती है, मतलब ऐसे नॉर्मल बैंक जैसा नहीं होता है। सेकंड चीज जो इसका पीओ का सीटीसी होता है ना, वो 16 लाख तक होता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मतलब यदि आपकी सैलरी ज्यादा है तो आप कहीं भी रह सकते हो। वैसे भी मुंबई में रहना है तो ये मुंबई के हिसाब से सैलरी रहेगी, ठीक है। फर्स्ट चीज तो ये हो गई। अब हम बात करते हैं कि जो एग्जाम है उसका एप्लीकेशन फॉर्म कब आया और कब तक है। तो उसका एप्लीकेशन फॉर्म जो आ रहा है वो हमारा 21 मार्च को आया। कब तक है? 20 अप्रैल तक आप इसको रजिस्टर कर सकते हो। तो मैं ऐसे बोलना चाहूँगी कि आप इसको 18 अप्रैल तक तो रजिस्टर कर ही दो, क्यों लास्ट डेट तक बैठना अपन को, ये हमारा एग्जाम है। फिर उसके बाद एज क्राइटेरिया क्या है? हाँ, सबसे बड़ी बात इस एग्जाम में क्या है, कोई भी ऐसे पर्टिकुलर एक्सपीरियंस नहीं मांगा कि जो एक्सपीरियंस है वही डाल सकते हैं। मतलब एज भी इन्होंने क्या मांगा है, मिनिमम 21 ईयर्स, और जो आप मैक्सिमम जा सकते हो ना आराम से, वो आपका 30 इयर्स तक जा सकते हो। और ये सब रहेंगे आपके 20 अप्रैल तक। मतलब 20 अप्रैल को आप यदि 30 साल के हो रहे हो या उसके पहले मार्च में भी हो रहे हो, मीन्स 1 मार्च का आई थिंक उन्होंने कंसिडर किया है कि 1 मार्च के फर्स्ट मार्च 1992 के पहले जो कैंडिडेट जो बॉर्न हुए हैं वो इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते, और 2001, आई थिंक मार्च 2001 तक के कैंडिडेट इसको फिल कर सकते हैं। तो एक बहुत ही लंबा स्पैन है। तो ये स्पेशली उन कैंडिडेट्स के लिए है जो मुंबई मूव कर सकते हैं इजीली, क्योंकि जॉब लोकेशन आपकी मुंबई रहने वाली है। सेकेंड चीज इसमें क्या करना है आपको और क्या है, अपना एग्जाम कब है? एग्जाम आपका है 29 मई को। मींस यदि इन्होंने कम बिल्कुल डेट डिफाइन कर दी है, डिसाइड कर ली है कि 29 मई को आपका एग्जाम होने ही वाला है, तो कितनी अच्छी बात है। आपके पास अप्रॉक्स अभी 45 डेज है। 45 डेज में आप कर सकते हो। जो भी एस्पिरेंट है जो पहले से तैयारी कर रहे हैं, टाइम हो गया है, आपने बहुत सारे प्री और मेंस क्वालिफाई यदि किए हैं, बट बाय चांस आपने अभी कोई भी एग्जाम मतलब आपका कोई फाइनल रिजल्ट नहीं आया, और बेसिकली मैं तो उनके लिए ये बता रही हूँ कि जिनने अभी जो फर्स्ट अप्रैल को, हाँ कॉन्ग्रेचुलेशन दोस्त कैंडिडेट जो ऑलरेडी बहुत सारे एग्जाम क्वालिफाई करे हैं। फर्स्ट अप्रैल को हमारा IBPS PO और आईबीपीएस क्लरिकल का रिजल्ट आ चुका है, तो उनमें जिनने भी क्वालिफाई किया है, आप एक तो रिदम में थे, तो अभी आप बहुत मोटिवेटेड हो। मतलब जो भी स्टूडेंट बहुत ज्यादा मोटिवेटेड है क्योंकि उनको ऑलरेडी एक सिलेक्शन मिल गया है, तो यदि आप मोटिवेटेड हो तो आप इस जॉब की तैयारी आराम से कर सकते हो और इसके साथ आप आरबीआई ग्रेड बी भी कर सकते हो। क्योंकि क्या होता है, जब आपका एक कहीं सिलेक्शन हो जाता है ना, तो उसके बाद जो एक मोटिवेशन फैक्टर मिलता है ना, वो बहुत बड़ा काम करेगा आपका दूसरा सिलेक्शन लेने में। तो उनके लिए ईसीजीसी और आरबीआई एक बहुत अच्छा एग्जाम है। मतलब इसको तो आप, मैं बोल रही हूँ ना, लग जाओ जैसे भी तैयारी करनी है वैसे करो। आपके पास डेढ़ दो महीने का टाइम है, आराम से करो और इस एग्जाम को निकालो। उसके बाद क्या होगा, आपका रिजल्ट जो डिक्लेयर हो जाएगा, रिजल्ट आपका डिक्लेयर हो जाएगा 15 से 19 जून को। इसमें रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। जो लोग भी क्वालिफाई करेंगे उनका जुलाई और अगस्त में इंटरव्यू हो जाएगा, फिर वही अक्टूबर नवंबर तक पोस्टिंग आएगा, ये सब रहेगा। लेकिन ये एग्जाम बहुत अच्छा है, इसको ट्राई करो कि आपको इसको क्वालिफाई करना है। ये जो भी बैंकिंग सेक्टर से हट के एग्जाम होते हैं ना, उनको तो जरूर देना चाहिए। उसमें क्या होता है, सबसे पहले नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ऑटोमेटिकली कम हो जाते हैं, क्योंकि लोगों को ऐसे लगता है कि मुझे नहीं देना, पोस्ट कम है, मैं वहां नहीं जा पाऊंगी, नहीं जा पाऊंगा। मतलब सबके अपने अपने कुछ पर्सनल रीजंस भी रहते हैं, तो उन रीजंस को हटा के मतलब जो लोग भी फुलफिल कर रहे हैं ना क्राइटेरिया को, वो ये एग्जाम दे। ठीक है, अब हम आते हैं कि इस एग्जाम का पैटर्न क्या है। तो फर्स्ट, सबसे पहले एक एजुकेशन क्वालिफिकेशन, वो तो बैचलर डिग्री आपके पास होना चाहिए, ऐसे कोई स्पेशल एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी नहीं मांगा है। अब सेकंड चीज क्या है आपका, हम फर्स्ट जो ऑनलाइन पेपर है ना उसको डिस्कस कर लेते हैं। ऑनलाइन जो आपका पेपर है उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो अब इसमें क्या होने वाला है, सबसे पहले है रीजनिंग।
रीजनिंग का पेपर है और रीजनिंग में आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस 50 है और मार्क्स भी 50 है। मार्क्स यहाँ मैं लिख रही हूँ, क्वेश्चन और टाइम ड्यूरेशन। टाइम ड्यूरेशन आपको कितना दिया है, 40 मार्क्स। उसके बाद दूसरा है आपका इंग्लिश सेक्शन आएगा। इंग्लिश सेक्शन में आपको मिलेंगे 40 क्वेश्चन, 40 मार्क्स, 30 मिनट्स, 30 मिनट्स, 30 मिनट्स। उसके बाद है computer, number of question 20, marks 20, 10 minutes. Then आपका आता है general awareness. इस सेक्शन को आपको थोड़ा सा अलग से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि ये जो इस टाइप के एग्जाम्स होते हैं ना उसमें बेसिकली बैंकिंग जैसा general awareness नहीं आता, थोड़ा सा डीप में आता है, थोड़ा सा डीप में आएगा, तो इसको आपको थोड़ा सा डीप में पढ़ना पड़ेगा। इसके भी कितना 40 क्वेश्चंस है, टाइम जो आपको मिलेगा मतलब 40 मार्क्स के हैं और वो 20 मिनट्स बस टाइम मिलेगा। फिर जो आते हैं हम मैथ्स पर आते हैं। Maths again 50 question, 50 marks, 40 minutes. अब इसमें यदि आप अच्छे से देखो तो रीजनिंग 50 की है और ये 50 की है, <coughs> ठीक है। मींस टोटल जो हमारे पास है क्वेश्चन वो 200 है और मार्क्स भी हमारा कितना है 200 है, जिसमें से 100 मींस 100 मार्क्स और यू कैन से 50% वेटेज है हमारा रीजनिंग एंड क्वांट। समझ रहे हो? मतलब जिनका भी रीजनिंग एंड क्वांट अच्छा है वो तो वैसे भी यहाँ आगे निकल जाएँगे, ठीक है, आप आराम से दे सकते हो। उसके बाद बात करेंगे हम English computer and general awareness की। general awareness इसका थोड़ा सा ट्रिकी आएगा, जैसे आपका L I C A O double A O में आता है या फिर जो भी इंश्योरेंस के एग्जाम्स होते हैं वैसा आएगा। इंग्लिश नॉर्मल रहने वाली है आपकी जैसी आती है। टोटल आपको मिलेगा 140 मिनट्स, मीन्स आपको देखो 2 घंटे से ज्यादा भी मिल रहा है। कंप्यूटर बहुत बेसिक आने वाला है, बहुत बेसिक आएगा। जिसने भी आरआरबी का जो एग्जाम्स होता है ना उसी में बस कंप्यूटर आता है आजकल, उसमें जिसने भी दिया हो तो ये इनका प्री रह, मतलब एक ही पेपर रहेगा। दूसरा रहेगा इनका डिस्क्रिप्टिव पेपर। डिस्क्रिप्टिव में क्या रहेगा, लेटर ऐसे राइटिंग, मतलब ये है आपका इंग्लिश टेस्ट, प्रिसाइज राइटिंग, दोनों 20 मार्क्स के हैं।
ट्वेंटी मार्क्स है और फोर्टी मिनट टोटल ड्यूरेशन है। इसमें क्या रहेगा, आपको दो क्वेश्चंस दिए होंगे, एक को चूज करना है, इधर भी आपको दो क्वेश्चन दिए होंगे और एक को चूज करना है। ये आपका टोटल पेपर पैटर्न रहेगा। तो मैं इस एग्जाम के लिए इसलिए बोल रही हूँ कि जो भी जिनका भी पेपर निकल गया है और जो मुंबई में जाके जॉब कर सकते हैं या सेंटर्स इसके कम है थोड़ा सा, आई थिंक ट्वेल्व या ऐसे कुछ है, सेंटर्स कम है, तो जो भी जहाँ पेपर देने जा सकते हैं वो इस पेपर को दें और जरूर दें। जिनकी भी पहले से थोड़ी बहुत भी तैयारी है और जो नए बच्चे हैं वो भी कर सकते हैं, लेकिन उनके साथ क्या है, आपको थोड़ा जीए ये सब पे फोकस करना पड़ेगा। तो मैं बोल रही हूँ जो ऑलरेडी मोटिवेटेड बच्चे हैं ना वो इसको दे, और जिनने जो नए अभी बिगनर्स आए ना वो इस पेपर को इसलिए भी दे सकते हैं यदि आप जा सकते हैं ना पेपर देने, क्योंकि सेंटर्स इसके कम है। तो मैं वो यदि आप ट्रेवल कर सकते हैं पेपर देने तो आप इस पेपर को दें, क्योंकि क्या होगा, ये आपका ट्वेंटी ट्वेंटी टू का सेकेंड पेपर होगा आरबीआई असिस्टेंट के बाद। उससे क्या होने वाला है कि जैसे आप दोगे ना तो आपका एक हैबिट बढ़ेगा कि कैसे पेपर देना है, अटेम्प्ट तो टाइप ऑफ क्वेश्चन आपको समझ में आना लगेगा। क्या होता है, सारे जो पेपर आजकल करा रहा है ना वो आईओ एंड टीसीएस कराता है, पेपर पैटर्न सबका ऑलमोस्ट सेम होता है, कैसा पेपर रहने वाला है, क्या है, टाइप ऑफ क्वेश्चन है, बस जो डिफर करेगा ना वो करता है लेवल ऑफ टफनेस। जैसे आप क्लरिकल का पेपर दोगे उसमें भी वही आना है, इक्वेशन आनी है, सीरीज आनी है, सिंप्लीफिकेशन आना है। सीरीज ऐसे आएगी कि आपको देख के लॉजिक समझ में आ जाएगा। पीओ का दोगे आप आईबीपीएस पीओ का दोगे थोड़ा सा आपको राइट करना पड़ेगा। SBI PO का दोगे उसमें आपको दो बार लिख के देखनी पड़ेगी सीरीज। लेवल सिर्फ टफनेस का बढ़ता है और कुछ नहीं होता है। तो थैंक यू, मैं आपको बिल्कुल ऐसे ही और गाइड करती रहूंगी कि इस पेपर को कैसे देना है, क्या करना है, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि ये बहुत कम लोग इस पेपर को करा रहे हैं। Thank you very much.